नमस्कार दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों के माइंड में ये कन्फ्यूजन बनी रहती है गाइस कि उन्हें Laptop ख़रीदना चाहिए या Computer ख़रीदना चाहिए, क्या उनके लिए बेटर रहेगा। अगर आप लोग भी Laptop या Computer ख़रीदना चाहते हो गाइस तो इस video को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि इस video की help से आपका Computer और Laptop से रिलेटेड सारे कन्फ्यूजन दूर हो जाएंगे। मैं हूं Pradeep Prajapat, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर कंपैरिजन की बात की जाए तो आप कुछ ऐसे पॉइंट्स पे फोकस करके आसानी से पता कर सकते हो कि आपके लिए Laptop सही रहेगा या Computer. लेकिन हम इस video में कुछ ऐसे पॉइंट्स ऑफ व्यू पे फोकस करने वाले हैं गाइस, जिसकी help से आप लोगों के माइंड में जो Confusion क्रिएट हुई है Laptop और Computer के बीच में, वो हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों इस video में हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, तो इस video में एंड तक बने रहिएगा। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट्स निकल कर आता है यहाँ पर कि आपको किस पर्पज़ के लिए Laptop या Computer खरीदने की ज़रूरत पड़ रही है। सबसे पहले आप लोग ये डिसाइड जरूर कर लीजिएगा गाइस। सेकेंड, प्राइस। गाइस ये प्राइस ही है जो हमारे माइंड में सबसे ज़्यादा Confusion क्रिएट करती है कि हमें Laptop ख़रीदना चाहिए या Computer ख़रीदना चाहिए। क्योंकि अगर आप मार्केट में कोई भी एक बजट लेकर जाओगे गाइस, सपोज आप लोग तीस हज़ार बजट लेकर गए हो मार्केट में, तो देखोगे आप लोगों को Laptop में जो चीज़ें देखने को मिल रही है गाइस, उससे ज़्यादा और बेहतर चीज़ें आप लोगों को कंप्यूटर्स में देखने को मिल जाएगी। और अगर आप लोग चाहते हो गाइस कि आपको Computer में और भी ज़्यादा अच्छी चीज़ें चाहिए तो आप लोग इजीली उसे असेंबल भी करवा सकते हो Computer को। दोस्तों यहाँ पर थर्ड पॉइंट निकल कर आता है पोर्टेबिलिटी। अगर आप लोग फील्ड वर्क करते हो या फिर अपने Laptop या कंप्यूटर्स को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना चाहते हो तो आप लोग इसमें बेशक Laptop ले सकते हो गाइस, क्योंकि Laptop को आप लोग एक जगह से दूसरी जगह तक आसानी से ले जा सकते हो। लेकिन अगर वहीं बात की जाए दोस्तों Computer की, तो Computer के साथ बहुत सारी चीज़ें कनेक्ट होती है। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा मॉनिटर, सीपीयू, कीबोर्ड, माउस, ये सारी चीज़ें तो उसके साथ कनेक्ट ही होती है गाइस। उसके साथ साथ आपको एक इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की भी ज़रूरत पड़ती है, जिसके कारण आप लोग कंप्यूटर्स को एक जगह से दूसरी जगह तक आसानी से नहीं ले जा पाते हो। इसलिए अगर आपको पोर्टेबिलिटी की ज़रूरत पड़ती हो गाइस, एक जगह से दूसरी जगह कहीं भी फील्ड वर्क करते हो, तो आप लोग इसमें बेशक Laptop ले सकते हो। Fourth point, screen size. Guys अगर आप लोग Laptop में देखोगे तो आपको एक फिक्स्ड स्क्रीन मिल जाती है, उसमें आप लोग स्क्रीन चेंज नहीं कर सकते हो। लेकिन अगर बात की जाए वहीं पर Computer की गाइस, तो Computer में आप लोग मॉनिटर को आसानी से चेंज कर सकते हो। उसमें आप लोग छोटे मॉनिटर की जगह पे बड़ा मॉनिटर लगा दीजिए, या फिर आप लोगों की जितनी इच्छा हो उतने साइज़ का मॉनिटर आसानी से लगा सकते हो। आपको ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है गाइस, आपको केवल केबल कनेक्शन करने की ज़रूरत पड़ेगी और उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो स्क्रीन साइज़ की बात की जाए गाइस, तो इसमें आप लोगों को Computer ही बेटर है। फिफ्थ पॉइंट आता है रिपेयरिंग का। गाइस अगर आपके Laptop में कोई भी चीज़ ख़राब हो गई है तो उससे आपके Laptop के मदरबोर्ड ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। साथ ही Laptop रिपेयर करने के लिए आपको किसी सर्विस सेंटर या फिर किसी नेटवर्क एंड हार्डवेयर इंजीनियर के पास जाना पड़ता है गाइस, जिसमें काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है। लेकिन अगर वहीं पे Computer की बात की जाए गाइस, तो कंप्यूटर्स को आप लोग खुद ही रिपेयर कर सकते हो। अगर कोई पार्ट ख़राब हो गया है तो मार्केट से आप खुद लाकर लगा सकते हो आसानी से, और जिससे कि आप लोगों का कोई नुकसान भी नहीं होता गाइस और खर्चा भी कम आता है और आपके Computer में कोई भी पार्ट उससे कनेक्ट होगा तो वो भी ख़राब नहीं होता है। सिक्स पॉइंट निकल कर आता है अपग्रेडिंग का। गाइस पहली बात तो Laptop अपग्रेड होता नहीं है और फिर भी आप लोग अपग्रेड कराना चाहते हो गाइस तो उसमें रिस्की होता है वो, और साथ ही आपको काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है। लेकिन अगर Computer की बात की जाए गाइस तो Computer आसानी से अपग्रेड हो जाता है। जैसे कि आप लोग रैम या फिर आप लोग रोम आसानी से खुद ही लाकर उसमें चेंज कर सकते हो और इसमें आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं आती और ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है। सेवन पॉइंट आता है गाइस असेंबलिंग का। अगर आप लोग Laptop को असेंबल करने जाओगे तो Laptop असेंबल नहीं होता है। आपको जो चीज़ें Laptop में मिलती है गाइस वही चीज़ें आपको यूज़ करना पड़ जाती है। लेकिन Computer को आप लोग आसानी से असेंबल करवा सकते हो, अपने हिसाब से सारी चीज़ें उसमें लगवा सकते हो। जैसे कि आपको मेमोरी लगवानी है, टू टी बी की मेमोरी लगवा सकते हो, रैम उसमें six G six G B या फिर फोर जी बी आसानी से लगवा सकते हो गाइस, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसी टाइप से आप लोग Computer में और भी सारी चीज़ें खुद ही असेंबल करवा सकते हो आसानी से। एट्थ पॉइंट परफॉर्मेंस। गाइस एक टाइम बाद आपके डिवाइस में परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा स्लो हो जाती है। अगर Laptop में आप लोग परफॉर्मेंस इंप्रूव कराने जाओगे गाइस तो पहली बात तो परफॉर्मेंस इजीली इंप्रूव नहीं होती है, और अगर आप लोग फिर भी इंप्रूव कराना चाहते हो तो उसके हार्डवेयर में आपको छेड़खानी करनी पड़ती है, जिसके कारण आपके Laptop के ख़राब होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर Computer की बात की जाए गाइस तो Computer के परफॉर्मेंस को आप लोग आसानी से इंप्रूव कर सकते हो, उसमें आपको ज़्यादा छेड़खानी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सिंपल से आपको रैम वगैरह चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, जिसके कारण परफॉर्मेंस आसानी से इंप्रूव हो जाती है। Next and last point, game. Guys काफ़ी ज़्यादा लोग गेमिंग पर्पज़ से Laptop और Computer खरीदने की सोचते हैं और उसमें वो लोग Laptop खरीद लेते हैं। लेकिन गाइस Laptop बेटर नहीं होता है गेमिंग पर्पज़ के लिए, Computer बेटर होता है, क्योंकि Computer को आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। लाइक उसमें मॉनिटर आप लोग अपने हिसाब से एडजस्ट करके लगा सकते हो किसी भी साइज़ का। उसके बाद आप लोग उसमें रैम, ग्राफिक कार्ड्स वगैरह खुद ही लगा सकते हो गाइस, उसमें आप लोगों को आसानी से ये सारी फैसिलिटीज़ मिल जाती है। लेकिन Laptop में जो चीज़ें इनबिल्ड आती है गाइस उसी के लिए आप लोगों को यूज़ करना पड़ता है। इसलिए अगर आप लोग गेमिंग पर्पज़ के लिए खरीदना चाहते हो गाइस तो आप लोग Computer खरीद दीजिएगा, क्योंकि बड़े-बड़े जो गेमर्स होते हैं गाइस वो Computer ही यूज़ करते हैं। आई होप कि इन सभी पॉइंट्स ऑफ व्यू से आपके माइंड के सारे कन्फ्यूजन जरूर दूर हो गए होंगे। और अगर सिंपल भाषा में बात करें गाइस, अगर हमें पोर्टेबिलिटी के लिए सिस्टम खरीदना है तो हमें Laptop खरीदना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग हर चीज़ में देखोगे तो Computer बेहतर है Laptop से। इसलिए आप लोग अगर एक जगह पे रहकर यूज़ करना चाहते हो तो आप लोग Computer ही ज़रूर खरीद लीजिएगा गाइस। अगर पोर्टेबिलिटी के लिए खरीदना चाहते हो, कहीं पे इधर उधर जाकर आप लोग वर्क करना चाहते हो तो आप लोग Laptop खरीद सकते हो। तो यही सारे दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि इनमें कंपेरिजन था जो कि हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। आई होप कि आपके माइंड के जरूर डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। video पसंद आए तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और नए video में किसी और नए ट्रिक के साथ, हम आपके सामने फिर से अवेलेबल होंगे। जब तक के लिए जय हिंद, thank you for watching.